अब आप इस टूल के बारे में जरूर ये बोलोगे कि मैम ये इस पर टूल के बारे में तो हमें पता है, पता है, पता सबको होता है, लेकिन यूज कोई नहीं करता, ठीक है। तो देखते हैं कौन सा टूल है। तो ये एक सिंपल सा टूल है, इसके लिए आपको यूट्यूब स्टूडियो पर जाना है। यूट्यूब स्टूडियो में लेफ्ट हैंड साइड में आप स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पर है audio library. Yes, audio library, यहीं से ही आपको म्यूजिक यूज करना है अपने यूट्यूब वीडियोस में, ठीक है। यहाँ पर बहुत सारे आपको सॉन्ग्स मिल जाएंगे, म्यूजिक मिल जाएंगे, बैकग्राउंड म्यूजिक, उसके साथ में आपको साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे लाइक किड्स प्लेइंग, ठीक है, या फिर फैक्ट्री बैकग्राउंड, इस तरह से आपको चीजें मिल जाएंगी। इनको आप डाउनलोड करके अपने वीडियोस में यूज कर सकते हो। अब मेरा क्या रीजन था जो मैं आपको इस टूल के बारे में बता रही हूँ, इस पर्टिकुलर फीचर के बारे में बता रही हूँ जो यूट्यूब आपको प्रोवाइड कर रहा है। देखिए, ये जितने भी म्यूजिक हैं, जितने भी इफेक्ट, साउंड इफेक्ट्स हैं, ये सब कॉपीराइट फ्री हैं। बहुत सारे लोगों के ये कमेंट्स आते हैं यूट्यूब वाली वीडियोस पर कि हमने म्यूजिक जो लिया था वो कॉपीराइट फ्री लिया था, फिर भी हम पर कॉपीराइटेड म्यूजिक का क्लेम आ गया, तो ऐसा क्यों हुआ? तो देखिए, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आप जिस भी प्लेटफॉर्म से कॉपीराइट म्यूजिक ले रहे हो, हो सकता है वो आज आपको कॉपीराइट फ्री कंटेंट दे रहा हो, कॉपीराइट फ्री म्यूजिक दे रहा हो, लेकिन थोड़े टाइम बाद में वो उसी म्यूजिक पर कॉपीराइट लगा दे तो आप मुश्किल में पड़ सकते हो। तो इसीलिए मेक श्योर करो कि आप जो भी बैकग्राउंड म्यूजिक ले रहे हो वो आप यूट्यूब की ऑडियो लाइब्रेरी से ही लो, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर आप कोई रिस्क नहीं ले रहे हो। और देखो, यूट्यूब का सवाल है, कोई नहीं चाहता उस पर कॉपीराइट क्लेम आए, तो बिल्कुल रिस्क नहीं लेने का, ठीक है। चलिए, सो ये टूल है, डेफिनेटली इसको याद रखना, यहीं से म्यूजिक लेना है, यहीं से साउंड इफेक्ट्स लेने हैं।